नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे। बहुत बहुत स्वागत है आप सबके इस बेहद खास कार्यक्रम, बेहद रोचक कार्यक्रम आपके YouTube channel Santosh Santoshi पर। हर दिन कई चीज़ें अद्भुत आपको अब मिलती जा रही हैं, कई चीज़ें, और अद्भुत भी इस तरह का कि जो बाकी किसी भी YouTube channel या टेलीविज़न चैनल पर आपको नहीं मिलेगा, मिल ही नहीं सकता है, किसी कीमत पर नहीं मिल सकता है, क्योंकि जहाँ से लोगों की सोच खत्म होती है वहाँ से हमारी सोच शुरू होती है और बहुत सटीक दिशा में जाती है। आप सबके घर में भगवान श्री गणेश का पदार्पण हो चुका है, भगवान श्री गणेश आ चुके हैं समझिए। और ऐसे में अगर कल्पना करिए भगवान श्री गणेश आपको दर्शन दे दें साक्षात, बिल्कुल ठीक सुन रहे हैं आप, भगवान श्री गणेश के दर्शन अगर आपको हो जाएं तो क्या कहने। उसके बाद जो आपके अंदर फीलिंग आएगी, जो आपके अंदर बदलाव आएगा, वो अपने आप में विलक्षण होगा, बहुत अलग होगा। क्योंकि ईश्वरीय दर्शन की जो तृप्ति होती है, जो उसका, जो उसकी संपूर्णता होती है, वो शब्दों में कहाँ बखान किया जा सकता है। तो कैसे दर्शन हो? क्या सबको दर्शन हो सकते हैं? नहीं, इसके लिए भी जन्मांक में योग होता है, जन्म कुंडली में योग होता है कि किसे भगवान के दर्शन होने के संजोग प्राप्त हुए हैं या नहीं हुए हैं। अनुभूति प्रत्यक्ष आंखों से किसी न किसी रूप में। क्या करना है इसके लिए हम आपको बताते हैं। पूरे गणपति के दौरान, अर्थात 25 अगस्त से लेकर के 5 सितंबर तक, पूरे गणपति के दौरान कभी न कभी आपको ईश्वरीय दर्शन, भगवान श्री गणेश का दर्शन होके रहेगा। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। ये खास भगवान श्री गणेश के निमित्त प्रार्थना मंत्र है। इस मंत्र को जप करके एक खास विधि करते ही आपको भगवान के दर्शन हो जाएंगे, हो जाएंगे। इस वीडियो को आप शेयर किए बिना नहीं रह सकते। आप अपने फेसबुक प्रोफाइल पर, पेज पर, अपने व्हाट्सएप पर, ग्रुप पर, रिश्तेदारों के यहाँ, हर जगह आप ये वीडियो भेजने के लिए मजबूर हो जाएंगे, क्योंकि प्रभु कहीं ना कहीं से आपको दर्शन देने आएंगे। उसके पीछे यह एक बहुत बड़ा कारण बनेगा।
आपके पास पूरे 10 दिन का समय है, 25 अगस्त से लेकर के और 5 सितंबर तक का समय। अब हम आपको बताते हैं कि आपको करना क्या होगा। अब आपके पास वो रोचक जानकारी मिलेगी, लेकिन उससे पहले कुछ और जानकारी पा जाइए। आप जब ऐसा कुछ करेंगे, आप भगवान के दर्शन का वो प्रोसेस करेंगे, वो उपाय करेंगे जो हम बस बताने वाले हैं चंद सेकंड मिनट में, जब तक प्रभु के दर्शन ना हो जाएं आप किसी को यह बात शेयर नहीं करेंगे। शक्ति बंट जाती है, नजर लगती है। आपने बताया कि अरे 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 हम आज ये करेंगे, दर्शन हो जाएगा भगवान का, तो उसके मन में एक भाव आएगा निगेटिव कि इन्हें होगा तो हमें क्यों नहीं होना, मतलब हमें भी होना चाहिए। तो वो द्वेष वाला भाव आपके सकारात्मक भाव के फल को क्षीण कर देता है, कम कर देता है। इसलिए कोई बहुत बड़ी कार्य योजना के विषय में भी कहा जाता है कि आप जब तक काम हो ना जाए तब तक किसी से बात बताइएगा मत। आप घर खरीदना चाह रहे हो, आप वाहन खरीदना चाह रहे हो, क्योंकि इससे फिर एक द्वेष वाला नकारात्मकता हमारे पास आने लगता है। संतान के विषय में भी कहा जाता है कि 3 महीने के पहले आप ना बताइए ज़्यादा लोगों को कि आपने बच्चा कंसीव किया है या आपको बच्चा पैदा होने वाला है, तो अच्छा होता है। ऐसी तमाम बातें आप सब सुनते हैं। तो आपको एक इस बात का बहुत बड़ा ध्यान रखना है। और अब हम आपको बताते हैं वो खास उपाय जिसके द्वारा आप भगवान श्री गणेश का दर्शन प्राप्त करेंगे खुली आंखों से 10 दिन के अंदर। कैसे, देखिएगा। एक सुपारी ले लीजिएगा, सुपारी के चारों तरफ दूर्वा बांध दीजिएगा। भगवान श्री गणेश को सुपारी में भी हम प्रतीक के रूप में पाते हैं और दूर्वा भगवान श्री गणेश को अति प्रिय है। हम किसी को अपने पास बुलाने के लिए क्या करते हैं, उसकी प्रिय चीजों को परोसते हैं जिससे वो हमारे नजदीक आए। बच्चे को दिखाएंगे चॉकलेट लेकर के, बेटा आजा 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 आजा, बच्चा दौड़ता हुआ आएगा। बच्चे को साइकिल बहुत पसंद है, साइकिल दिखाएंगे, बेटा जल्दी आओ जल्दी आओ। ये तो भगवान जब गणेश को हमको न्योता देना है तो हम कुछ ऐसा करें जो भगवान श्री गणेश को अति प्रिय हो। सुपारी लिया, उसके चारों तरफ दूर्वा लपेट करके और फिर इस सुपारी को एक कटोरी में हल्दी डाल करके और डुबो दीजिएगा।
अब एक पीपल का पत्ता ले लीजिए और उस पत्ते के अंदर हल्दी तुलसी की लकड़ी से हल्दी में डिप करके लिखिए ओम गजाननाय मम समक्ष दृश्य दृश्य नमः। ओम गजाननाय मम समक्ष दृश्य दृश्य नमः। इस मंत्र को आप लिखिए। सुपारी जिसमें दूर्वा लपेटा है वो इस पत्ते पर रखिए और पत्ते को मोड़कर यज्ञोपवीत से जनेऊ के धागे से लपेट के बांध दीजिए और इसे अपने पास रख लीजिए या सोते समय सिरहाने रख लीजिए। विश्वास करिए, आपके जन्मांक में यदि जरा सा भी योग है ईश्वरीय शक्ति के दर्शन का, तो आपको भगवान का दर्शन जरूर होगा। दर्शन के बाद मांगे क्या, ये तो भैया हम आप पे छोड़ते हैं कि आपको क्या चाहिए। आप मंत्री बनना चाहते हैं, आप एयर होस्टेस बनना चाहती हैं, आप मॉडल बनना चाहते हैं, आप आईएएस बनना चाहते हैं, आप क्या करना चाहते हैं, ये हम आपकी सद इच्छा पे छोड़ते हैं। शब्द मैंने क्या कहा, सद इच्छा, बुरी इच्छा नहीं, इनसे शादी हो जाए जबरदस्ती, कोई अंतर नहीं है। ऐसी इच्छा जिससे आपका कल्याण हो, आपका शुभ हो। उस वीडियो का भी इंतजार जरूर करिएगा जिसमें हम बताएंगे कि क्या-क्या आपको सावधानियां बरतनी हैं, अन्यथा भगवान श्री गणेश नाराज भी हो सकते हैं। इंतजार करिएगा हमारी अगली वीडियो का। सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट छोड़िए और हाँ, अगर आपको भगवान का दर्शन हो हमारे लिए भी कुछ जरूर मांगिएगा, ज़्यादा कुछ नहीं, सद्बुद्धि। फिलहाल अनुमति दीजिएगा। नमस्कार, जय गणपति।